Hello everyone, I'm Smriti Sinha here and welcome back to our channel SCIENCE ZONE. Today you follow, tomorrow we lead. और आप इस चैनल पे नए हो तो नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। यदि आपने हमारे पहले के कोई भी वीडियोस मिस किए हैं तो ऊपर दिए आई बटन पे क्लिक करके आप हमारे पहले वाले वीडियोस देख सकते हो। हमारे Telegram ग्रुप के मेंबर बनने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस पर क्लिक करके आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हो। और आज जो हम पढ़ेंगे वो टॉपिक है Hydrocarbons. ये topic Maharashtra state board syllabus standard 11 से है। इस टॉपिक का ऑलरेडी हम कुछ वीडियोस बना चुके हैं, दैट इज ALKENES टॉपिक्स हम टोटली कंप्लीट कर चुके हैं। यदि आपने उसमें से कोई भी वीडियो मिस किया है तो ऊपर दिए आई बटन पे क्लिक करके आप हमारे पहले वाले वीडियोस कवर कर सकते हो। आज जो हम पढ़ेंगे वो है ALKENES. ये नेक्स्ट पार्ट ऑफ Hydrocarbons है, that is ALKENES. ALKENES unsaturated hydrocarbons में आते हैं क्योंकि इनमें एक या फिर एक से ज्यादा डबल बॉन्ड होता है। जहां पे भी डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड आता है तो वो कहलाता है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो ALKENES अनसैचुरेटेड Hydrocarbons है क्योंकि उनमें at least one carbon carbon double bond होता ही है। अल्कीन जिसमें एक कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है उसमें दो हाइड्रोजन एटम कम होते हैं then corresponding alkene. For example आपके पास है ethane that is C two S six. तो ईथेन का स्ट्रक्चर क्या है? ये, ये तो अल्केन हुआ और इसी का अल्कीन हुआ ethene that is C two H four. तो इसका स्ट्रक्चर होता है C H two double bond C H two. तो आप देख सकते हो इथीन और इथेन दोनों में सेम नंबर ऑफ कार्बन है, बट हाइड्रोजन एटम में दो एटम कम है। इसलिए कोई भी अल्कीन यदि उसके कॉरस्पॉन्डिंग या सेम नंबर ऑफ कार्बन वाले अल्केन से कंपेयर करो तो उसमें दो हाइड्रोजन एटम कम होगा। तो अल्केन का जनरल फॉर्मूला क्या था? C N H two N plus two. ये अल्केन का जनरल फॉर्मूला था। तो अल्कीन का क्या हो जाएगा? दो हाइड्रोजन आपको रिड्यूस करना है तो हो जाएगा C N H two N. तो ये है आपके अल्कीन का formula as compare to alkene. अब यहाँ पे एन टू थ्री फोर हो सकता है। अल्केन जैसे सी एच फोर होता है वैसे कोई अल्कीन नहीं होता विद कार्बन वन। अल्कीन हमेशा कार्बन टू से ही शुरू होता है, याद रखें, क्योंकि सिर्फ कार्बन वन में डबल बॉन्ड नहीं पॉसिबल है, carbon carbon double bond possible नहीं है, इसलिए अल्कीन की सीरीज सी टू से ही शुरू होती है।
नेक्स्ट है ISOMERISM IN ALKENES. ALKENES जिनमें तीन या तीन से ज्यादा कार्बन एटम्स होते हैं वो दो तरह के आइसोमेरिज्म दिखाते हैं, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म या फिर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ठीक है, तो यदि उनमें तीन से ज्यादा कार्बन एटम है तो दो आइसोमेरिज्म दिखेगा आपको, स्ट्रक्चरल या फिर ज्योमेट्रिकल। अब हम बारी-बारी से देखते हैं स्ट्रक्चरल में कौन से आइसोमेरिज्म और ज्योमेट्रिकल में कौन से आइसोमेरिज्म देखोगे आप। तो पहले स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, तो ALKENES जिनका फॉर्मूला C four H eight है, दैट इज ब्यूटीन, तो इसे आप थ्री वे से रिप्रेजेंट कर सकते हो। पहला, जिसमें सारे कार्बन आप लीनियरली लिख के डबल बॉन्ड कार्बन नंबर वन से जोड़ दें। दूसरा, जिसमें आप सारे कार्बन लीनियरली लिख के वापस डबल बॉन्ड कार्बन नंबर टू से जोड़ दें। और तीसरा, जिसमें आप ब्रांचिंग बना दें, तो इस तरह से तीन कार्बन वाले प्रोपीन लिख दें और फिर कार्बन नंबर टू पे ब्रांच बना दें। तो ये थ्री वेज है जिससे आप सी फोर एच एट ब्यूटीन को रिप्रेजेंट कर सकते हो। पहला है वन ब्यूटीन, दूसरा है टू ब्यूटीन, तीसरा है two methyl prop one ene, correct. अब इसमें यहाँ पे ध्यान रखें कि जो वन और थ्री है, स्ट्रक्चर वन एंड स्ट्रक्चर थ्री, ये दोनों एक दूसरे के चेन आइसोमर है, क्योंकि यहाँ पे चेन का डिफरेंस एक लीनियर है और एक ब्रांच्ड है। सिमिलरली स्ट्रक्चर टू एंड स्ट्रक्चर थ्री भी एक दूसरे के चेन आइसोमर है, क्योंकि स्ट्रक्चर टू और थ्री में आप कंपेयर करोगे तो स्ट्रक्चर टू लीनियर है, स्ट्रक्चर थ्री ब्रांच है, तो ये भी एक दूसरे के चेन आइसोमर है। तो वन एंड थ्री एंड टू एंड थ्री दोनों भी एक दूसरे के चेन आइसोमर्स हैं, ठीक है। बट अब आप स्ट्रक्चर वन एंड टू को देखिए, स्ट्रक्चर वन एंड टू, स्ट्रक्चर वन एंड टू को कंपेयर करोगे तो दोनों भी लीनियर ही हैं, बस वहां पे डिफरेंस है पोजीशन ऑफ डबल बॉन्ड का। एक में डबल बॉन्ड कार्बन वन को जुड़ा है, दूसरे में डबल बॉन्ड कार्बन टू को जुड़ा है, तो दोनों लीनियर है बट डिफरेंस है पोजीशन ऑफ डबल बॉन्ड, और इसलिए ये दोनों हो जाएँगे पोजीशन आइसोमर, ठीक है। तो ये दोनों हो गए पोजीशन आइसोमर। तो स्ट्रक्चरल आइसोमर्स में बहुत सारे आइसोमर्स होते हैं, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था basic principle of organic chemistry में, करेक्ट। लीनियर, इसमें पोजीशन होते हैं, चेन होते हैं, फंक्शनल ग्रुप होते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर वन और टू एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर हैं, क्योंकि डबल बॉन्ड के पोजीशन में डिफरेंस है। While structure one and three and two and three यदि आप कंपेयर करो तो उनके चेन में डिफरेंस है, एक लीनियर है एक तो ब्रांच है, इसलिए वो चेन आइसोमर है।
अब हम बढ़ते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म की तरफ। तो सबसे पहले ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म होता क्या है? तो ओ आइसोमेरिज्म जो बनता है due to difference in arrangement of atoms and group in space. मतलब स्पेस जो भी प्रोवाइडेड है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अराउंड जो भी स्पेस प्रोवाइडेड है, उसके अराउंड जो आपके ग्रुप्स का अरेंजमेंट है वो डिफरेंट है, वो बनाएगा ज्योमेट्रिकल आइसोमर। जैसे structure A and structure B. Structure A and structure B में carbon double bond, carbon carbon double bond है, दोनों में है। बट स्ट्रक्चर ए में आप देखोगे दो सेम ग्रुप डबल बॉन्ड के सेम साइड में है और स्ट्रक्चर बी में दो सेम ग्रुप डबल बॉन्ड के दो अपोजिट साइड में है। तो इस तरह से बनता है ज्योमेट्रिकल आइसोमर, क्योंकि यहाँ ग्रुप्स का अरेंजमेंट या एटम्स का अरेंजमेंट डबल बॉन्ड के स्पेस में डिफरेंट है और इसलिए स्ट्रक्चर ए और स्ट्रक्चर बी दो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, क्योंकि वहां पे जो सेम ग्रुप्स अटैच हैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड को, वो two different sides of double bond है। ए में दोनों same side of double bond है और बी में दोनों opposite end of double bond है। अब इसको आप फर्दर क्लासिफाई करोगे तो यहाँ पे जो group same side of double bond के यहाँ पे प्रेजेंट है, मतलब ओ आइसोमर जिसमें दो सेम एटम या group same side of double bond के प्रेजेंट है, उसे आप कहोगे सिस आइसोमर। तो पहला क्या हो गया? सिस आइसोमर, क्योंकि यहाँ पे जो भी दो सेम ग्रुप हैं वो डबल बॉन्ड के सेम साइड में प्रेजेंट है, इसलिए ये कहलाएगा सिस आइसोमर। दूसरा वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर जिसमें दो सेम ग्रुप डबल बॉन्ड के दो अपोजिट साइड में प्रेजेंट है, तो सेम ग्रुप डबल बॉन्ड के दो अपोजिट साइड में प्रेजेंट हो तो आप अब इसे कहोगे ट्रांस आइसोमर। तो ये दूसरा किस चीज का एग्जाम्पल है? ट्रांस आइसोमर का, क्योंकि यहाँ पे जो दो सेम ग्रुप है वो डबल बॉन्ड के दो अपोजिट साइड में प्रेजेंट है और इसलिए ये सेकेंड है ट्रांस आइसोमर। तो इस तरह से अल्कीन ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म दिखाता है, क्योंकि उसके पास carbon carbon double bond present है और उस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड को यदि दो सेम ग्रुप सेम साइड पे प्रेजेंट हो तो सिस, और दो सेम ग्रुप अपोजिट साइड पे प्रेजेंट हो तो ट्रांस। यहां ध्यान रखें, सिस और ट्रांस दोनों भी आइसोमर आपको देखने में एक दिख रहे हैं, but it is not same. क्यों? क्योंकि दोनों में डिफरेंस है ग्रुप्स का अरेंजमेंट, और इसकी वजह से ये दोनों बिल्कुल ही अलग मॉलिक्यूल होते हैं। दोनों के physical chemical properties totally different होते हैं।
अब यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है हमने ब्यूटीन का, टू ब्यूटीन का एक्चुअली। तो टू ब्यूटीन में यदि डबल बॉन्ड की दोनों सेम साइड पे C H three C H three present हो तो सिस टू ब्यूटीन हुआ, और यदि डबल बॉन्ड के दोनों अपोजिट साइड पे C H three C H three present हो तो ट्रांस टू ब्यूटीन हुआ। तो ये दो टू अलग, देखो दोनों भी टू ब्यूटीन है, बट एक है सिस एक है ट्रांस, इसलिए दोनों अलग है, दोनों की फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज अलग है। और उसे समझने के लिए हम बॉइलिंग पॉइंट पे ध्यान रख सकते हैं। सिस वाले का बॉइलिंग पॉइंट है 277 केल्विन, वाइल ट्रांस वाले का है 274 केल्विन। नेक्स्ट है PREPARATION OF ALKENES. हम ALKENES को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं? पहला है इंडस्ट्रियल सोर्स। यहाँ पे ध्यान रखें कि तीन अल्कीन बहुत इंपॉर्टेंट है केमिकल इंडस्ट्री के लिए, मतलब केमिकल इंडस्ट्री में इन अल्कीन पे बहुत डिपेंडेंस है। वो तीन अल्कीन कौन है? Ethene, propene and but one three diene. ठीक है, diene means di means two, ene means double bond, तो दो डबल बॉन्ड वाला ब्यूट वन थ्री डाइन। तो ये तीन जो अल्कीन है वो इंडस्ट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसलिए ALKENES का प्रिपरेशन स्टडी करना भी इंपॉर्टेंट है। Alkenes up to 4 carbon atom, मतलब 4 कार्बन वाले ALKENES तक आप डायरेक्टली पेट्रोलियम प्रोडक्ट से उन्हें निकाल सकते हो, जैसे कि इथीन, प्रोपीन एंड ब्यूटीन। ये 4 कार्बन एटम्स वाले ALKENES हैं और इनमें इनको आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जैसे हाइड्रोकार्बन, पेट्रोल, डीजल, उससे आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। इथीन जो है वो नेचुरल गैस से बन सकता है या फिर क्रूड ऑयल से। नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल को आप क्रैकिंग प्रोसेस से ये कर सकते हो और उससे इथीन एब्स्ट्रैक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है methods of preparation of alkenes. आप ALKENES को किन मेथड से प्रिपेयर कर सकते हो, लैब में आप चाहो प्रिपेयर करना तो। पहला है एलिमिनेशन रिएक्शन। एलिमिनेशन वर्ड क्या होता है? एलिमिनेशन मतलब किसी चीज को निकालना, किसी चीज को निकाल फेंकना, एलिमिनेट करना, करेक्ट। तो आप एलिमिनेशन रिएक्शन मतलब किसी चीज या किसी ग्रुप का एलिमिनेट करके अल्कीन प्रिपेयर कर सकते हो। यहाँ पे जनरली वन टू एलिमिनेशन रिएक्शंस का सहारा लिया जाता है। Now what is one two elimination? Elimination मतलब निकालना, मतलब रिमूव कर देना, और वन टू मतलब दो ऐसे एटम्स या ग्रुप्स रिमूव करना जो कार्बन 1 और 2 मतलब एडजेसेंट कार्बन्स पे प्रेजेंट हो।
तो ऐसे रिएक्शन जिससे अल्कीन बन रहा हो, जिसमें आप एटम्स या ग्रुप ऑफ एटम्स, एटम्स या ग्रुप ऑफ एटम्स एडजेसेंट कार्बन से, दैट इज वन और टू कार्बन से निकाल रहे हो, उसे कहेंगे वन टू एलिमिनेशन रिएक्शन। तो एक ऐसा रिएक्शन जिसमें दो एटम या ग्रुप एलिमिनेट या रिमूव किया जाता है एडजेसेंट कार्बन से, मतलब बगल बगल वाले कार्बन से, उसे कहते हैं वन टू एलिमिनेशन। तो वन टू एलिमिनेशन में दो एटम या ग्रुप निकाल दिया जा रहा है by adjacent carbon, that is carbon one और कार्बन टू से, और इसलिए इसे कह रहे हैं वन टू एलिमिनेशन। यहाँ एक्स और वाई निकल चुका है और यहाँ पे इसे अब कार्बन की वैलेंसी पूरे करने के लिए डबल बॉन्ड बनेगा, जिससे आपका ये sp3 हाइब्रिडाइज कार्बन अब sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन में कन्वर्ट हो जाएगा। उसमें फर्स्ट है डीहाइड्रोहैलोजिनेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड्स। अब डीहाइड्रोहैलोजिनेशन क्या होता है? डी मतलब रिमूवल, याद रखें, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन, हैलोजिनेशन मतलब हैलोजन, मतलब removal of hydrogen and halogen from alkyl halide. तो अल्काइल हैलाइड क्या होता है? Rx। तो यदि आप हाइड्रोजन और हैलोजन दोनों भी अल्काइल हैलाइड से निकाल दो तो आप अल्काइल हैलाइड को अल्कीन में कन्वर्ट कर सकते हो और उस रिएक्शन को कहेंगे डीहाइड्रोहैलोजिनेशन। तो डीहाइड्रोहैलोजिनेशन मतलब removal of hydrogen and halogen from adjacent carbon atoms. याद रखें, अल्काइल हैलाइड कितना भी बड़ा हो या छोटा हो, आप हैलोजन तो वहां से निकालोगे एक्स, उसके साथ जो हाइड्रोजन आप बाहर निकालने वाले हो वो उसके बगल वाले कार्बन से ही होना चाहिए, एडजेसेंट कार्बन से ही होना चाहिए। आप मॉलिक्यूल से कहीं से भी हाइड्रोजन और कहीं से भी हैलोजन नहीं निकाल सकते हो। आपको हैलोजन के साथ जो हाइड्रोजन निकालना है वो बगल वाले कार्बन से ही होना चाहिए, ठीक है। और उस रिएक्शन में जहां हाइड्रोजन और हैलोजन दोनों लॉस हो रहा है अल्काइल हैलाइड से, उसे कहेंगे डीहाइड्रोहैलोजिनेशन। अब यहाँ पे एक बात याद रखें, अल्काइल हैलाइड में जिस कार्बन को हैलोजन अटैच है, जिस भी कार्बन को हैलोजन अटैच है अल्काइल हैलाइड में, उसे कहते हैं अल्फा कार्बन एटम, ठीक है। और अल्फा कार्बन एटम का जो बगल वाला कार्बन एटम होता है वो कहलाता है बीटा कार्बन एटम।
और जैसे मैंने आपको बताया है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन में बगल वाले कार्बन से हाइड्रोजन लॉस होता है, इसका मतलब बीटा कार्बन से हाइड्रोजन लॉस होगा और इसलिए डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शन को बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन भी कहते हैं। इसे ठीक से समझने के लिए यहाँ ब्रोमोइथेन का एग्जांपल लीजिए। ब्रोमोइथेन में जहाँ ब्रोमीन अटैच है उस कार्बन को हम कहेंगे अल्फा कार्बन। अल्फा कार्बन में जो जो बगल का कार्बन होता है, अल्फा कार्बन के जो बगल का कार्बन होता है वो होता है बीटा कार्बन, और बीटा कार्बन को जो अटैच हाइड्रोजन है वो हैलोजन के साथ बाहर जाने वाला है, दूसरा कोई हाइड्रोजन नहीं जाएगा। तो याद रखें, जो हैलोजन जिस कार्बन को अटैच है वो अल्फा, अल्फा के बगल वाला कार्बन बीटा, और बीटा कार्बन को जो हाइड्रोजन अटैच है वो बाहर जाएगा, इसलिए वो कहलाएगा यहाँ पे बीटा एलिमिनेशन, क्योंकि बीटा हाइड्रोजन बाहर जा रहा है। इसे वन टू एलिमिनेशन भी कहेंगे क्योंकि हाइड्रोजन और हैलोजन वन और टू एडजेसेंट कार्बन से बाहर जा रहे हैं। इसे डीहाइड्रोहेलोजिनेशन क्यों कहेंगे? क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन और हैलोजन दोनों लॉस हो रहे हैं। जैसे ही ये दोनों लॉस होंगे, वो बाहर जाएँगे, वैसे ही वहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा और वहाँ पे अल्कीन क्रिएट हो जाएगा। अब इस डीहाइड्रोहेलोजिनेशन के लिए आपको अल्कोहलिक KOH का हेल्प लेना होगा, इसे हीट करना होगा। अब अल्कोहलिक KOH को इसमें डालते ही यहाँ ध्यान रखिए कि किस तरह से रिएक्शन हो रहा है। जैसे आप अल्कोहलिक KOH डालोगे इस रिएक्शन में, ये है आपका अल्कोहलिक KOH। अब यहाँ पे देखिए आपका KBr के साथ ज्वाइन होके KBr बन के बाहर चला जाएगा और आपका OH हाइड्रोजन के साथ ज्वाइन होके वाटर बन के बाहर चला जाएगा। अब जो बचा आपका ये वाला ग्रुप, इधर कार्बन की वैलेंसी हो गई है थ्री, पर कार्बन मैक्सिमम फोर बॉन्ड्स बना सकता है, इसलिए उसे फोर बॉन्ड्स बनाने के लिए अब डबल बॉन्ड बनाना है और वो इथीन बना लेगा। तो इस तरह से बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन से आप यहाँ पे अल्काइल हैलाइड को डीहाइड्रोहेलोजिनेशन करके इथीन में कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल है। अब इस पहले वाले एग्जाम्पल में कोई प्रॉब्लम नहीं था क्योंकि यहाँ पे एक ही बीटा कार्बन था, अल्फा कार्बन का बगल वाला कार्बन बीटा कार्बन एक ही था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। अब प्रॉब्लम यहाँ से शुरू होता है क्योंकि यहाँ पे आपका क्लोरीन अटैच है अल्फा कार्बन को और अल्फा कार्बन के बगल वाला कार्बन होता है बीटा कार्बन, करेक्ट। तो अब आपका हैलोजन अटैच है अल्फा कार्बन को और अल्फा कार्बन के दोनों तरफ कार्बन है, इसलिए अल्फा कार्बन के दोनों तरफ बीटा कार्बन है। और इसलिए ऐसे केस में क्वेश्चन आता है कि कौन सा बीटा हाइड्रोजन बाहर जाएगा, क्योंकि दोनों तरफ बीटा हाइड्रोजन है।
तो अब हम स्टेप वाइज देखेंगे इसे। तो फर्स्ट केस में हम क्या करेंगे, रेड वाले बीटा हाइड्रोजन को हम बाहर निकालेंगे, ठीक है, मतलब अब हम इन्हें बाहर निकालेंगे। तो ऑब्वियसली आपका K जाएगा Cl के साथ बाहर और OH जाएगा हाइड्रोजन के साथ बाहर और बाकी बन जाएगा डबल बॉन्ड। तो बाकी ग्रुप्स वैसे के वैसे ही रहेंगे जो थे, और यहाँ पे अब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बनेगा, यहाँ पे करेक्ट, यहाँ पे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बन रहा है और बाकी यहाँ पे हाइड्रोजन है वैसे के वैसे, और यहाँ पे ये ग्रुप है, ठीक है। तो इस तरह से आपका एक ये अल्कीन बना और यहाँ पे बनेगा K B R, sorry K C L plus water. अब नेक्स्ट पॉसिबिलिटी ये है, नेक्स्ट पॉसिबिलिटी में आपका अब ये बीटा कार्बन का हाइड्रोजन बाहर जाएगा, तो अब ये HCl बन के बाहर जाएगा और यहाँ पे अब यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा, करेक्ट। तो ये सेकंड पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे जो है डबल बॉन्ड बन रहा है, ये वाला हाइड्रोजन बाहर चला गया है और अब यहाँ पे जो है इस तरह से बनेगा, ये वाला ग्रुप वैसे के वैसे ही रहेगा। तो ये दो पॉसिबिलिटीज है, तो आप समझ गए होंगे। यहाँ पे भी बनेगा KCl plus water. अब यहाँ पे देखिए ये दोनों भी प्रोडक्ट डिफरेंट है। यदि आप इनका नाम दीजिए तो ये चार कार्बन वाले कंपाउंड है, करेक्ट। तो ये पहला है टू ब्यूटीन या ब्यूट टू इन और ये है वन ब्यूटीन या ब्यूट वन इन, ठीक है। तो ऐसे केसेस में दो प्रोडक्ट बन रहे हैं जहां पे दो बीटा हाइड्रोजन पॉसिबल हैं और एलिमिनेशन के बाद यहाँ दो डिफरेंट प्रोडक्ट बन रहे हैं, एक but two one, but two ene और ये एक ब्यूट वन इन। अब क्वेश्चन है कौन मेजर है कौन माइनर। मेजर मतलब कौन ज्यादा अमाउंट में बनेगा, माइनर मतलब कौन कम अमाउंट में बनेगा। तो यहाँ पे ये बात आपको ध्यान रखना होगा कि but two one, but two ene major product है while but one ene minor. मतलब मेजर मतलब ज्यादा अमाउंट में बनेगा टू ब्यूटीन और माइनर मतलब कम अमाउंट में बनेगा वन ब्यूटीन। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये प्रोडक्ट फॉर्मेशन फॉलो कर रहा है सेटजेफ रूल। अब ये सेटजेफ रूल क्या होता है? <coughs> तो सेटजेफ रूल जो है वो बना है अल्कीन के फॉर्मेशन के लिए ही।
तो जब भी डीहाइड्रोहेलोजनेशन रिएक्शन होता है और अल्कीन बनता है तो वो अल्कीन सबसे ज्यादा अमाउंट में बनता है जिसे सबसे ज्यादा number of alkyl groups attach हो डबल बॉन्डेड कार्बन को। अब ये सब स्टेटमेंट का मतलब क्या है? तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ब्यूट वन इन। अब ब्यूट वन इन में आप ध्यान से देखें तो ये है आपके डबल बॉन्डेड कार्बन। इस डबल बॉन्डेड कार्बन को इस तरफ से एक कार्बन अटैच है और इस तरफ से सेकेंड, मतलब इस डबल बॉन्डेड कार्बन को टोटल कितने आर ग्रुप्स अटैच है? दो आर ग्रुप्स। अब ब्यूट वन इन में देखिए तो यहाँ पे है ये एक डबल बॉन्डेड कार्बन, ये second double bonded carbon, but इसमें सिर्फ और सिर्फ इसी सेकंड, सेकंड वाले डबल बॉन्डेड कार्बन को एक पूरा आर ग्रुप अटैच है। फर्स्ट वाले डबल बॉन्डेड कार्बन को कोई आर ग्रुप अटैच नहीं है, बट सेकंड वाले डबल बॉन्डेड कार्बन को एक आर ग्रुप अटैच है। मतलब यहाँ डबल बॉन्डेड कार्बन को सिर्फ और सिर्फ एक अल्काइल ग्रुप अटैच है, बट फर्स्ट केस में डबल बॉन्डेड कार्बन को दो अल्काइल ग्रुप अटैच था, करेक्ट। इसका मतलब सेटजेफ क्या कह रहे थे कि वो मेजर प्रोडक्ट बनेगा जिधर डबल बॉन्डेड कार्बन को ज्यादा से ज्यादा अल्काइल ग्रुप अटैच हो। तो डबल बॉन्डेड कार्बन को ज्यादा से ज्यादा अल्काइल ग्रुप अटैच होगा, वो वाला प्रोडक्ट मेजर होगा, और डबल बॉन्डेड कार्बन को कम आर ग्रुप अटैच होगा, वो प्रोडक्ट माइनर होगा। तो ये है सेटजेफ रूल। तो सेटजेफ के हिसाब से डबल बॉन्डेड कार्बन को सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ आर ग्रुप, मतलब सबसे ज्यादा amount of directly attach carbon होना चाहिए। और इसके हिसाब से डिहाइड्रोहेलोजनेशन की बात करें तो ओ अल्काइल हैलाइड ज्यादा जल्दी डिहाइड्रोजनेशन, डी, डिहाइड्रोहेलोजनेशन अंडरगो कर सकता है, जिसमें ज्यादा से ज्यादा हैलोजन वाले कार्बन को ज्यादा कार्बन एटम अटैच हो। तो उस हिसाब से टर्शियरी अल्काइल हैलाइड सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा, देन सेकेंडरी, देन प्राइमरी। ठीक है, तो टर्शियरी अल्काइल हैलाइड सबसे ज्यादा जल्दी क्यों रिएक्ट कर रहा है? क्योंकि वहां अल्फा कार्बन को ज्यादा से ज्यादा बीटा कार्बन अटैच हैं। सेकेंडरी उससे कम क्यों? क्योंकि वहां पे सिर्फ अल्फा कार्बन को दो ही कार्बन अटैच हैं। और प्राइमरी सबसे स्लो क्यों? क्योंकि वहां अल्फा कार्बन को सिर्फ एक ही एक्स्ट्रा कार्बन अटैच है।
अब ease of formation of alkene, तो सेटसेफ रूल के हिसाब से कौन सा अल्कीन सबसे जल्दी फॉर्म होगा? वो अल्कीन जिसमें डबल बॉन्डेड कार्बन को ज्यादा से ज्यादा alkyl that is R group attach हो। तो फर्स्ट में देखिए यहाँ पे इस कार्बन को चार अल्काइल ग्रुप अटैच है डबल बॉन्डेड कार्बन को डायरेक्टली, इसलिए सबसे जल्दी बनेगा। नेक्स्ट वाले को सिर्फ तीन अल्काइल ग्रुप अटैच है डबल बॉन्डेड कार्बन को, इसलिए उससे स्लो। नेक्स्ट वाले को दो, ये वाला इसी स्पीड से बनेगा नेक्स्ट वाले के जैसा क्योंकि इसमें भी दो है। यहाँ दोनों डायरेक्टली एक ही डबल बॉन्डेड कार्बन को अटैच है और यहाँ आर ग्रुप दो, आर ग्रुप दो अलग डबल बॉन्डेड कार्बन को अटैच है, पर दोनों उसी स्पीड से बनेंगे क्योंकि दोनों केसेस में वो दो ग्रुप ही डबल बॉन्डेड कार्बन को अटैच है। और सबसे स्लो बनेगा ये वाला क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही R group double bonded carbon को अटैच है। अब स्टेबिलिटी की बात करें तो ऑब्वियसली जो सबसे जल्दी बन रहा है ऑब्वियसली वो सबसे ज्यादा स्टेबल है। स्टेबल है इसलिए तो जल्दी बन रहा है, इसलिए वो डबल बॉन्डेड कार्बन जिसको ज्यादा से ज्यादा अल्काइल ग्रुप अटैच है, मतलब चारों के चारों अल्काइल ग्रुप हैं, वो सबसे ज्यादा स्टेबल है। फिर वो अल्कीन जिसमें डबल बॉन्डेड कार्बन को तीन ही आर ग्रुप अटैच हो, उसके बाद ओ अल्कीन जिसमें डबल बॉन्डेड कार्बन को सिर्फ दो ही आर ग्रुप अटैच हो, और फिर उसके बाद ओ अल्कीन जिसे एक ही आर ग्रुप अटैच हो, और उसके बाद ओ जिस दर कोई आर ग्रुप ही नहीं है डबल बॉन्डेड कार्बन को अटैच। तो ये था सेटसेफ रूल। नेक्स्ट है डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल्स। डिहाइड्रेशन मतलब क्या? Removal of water molecule. Hydration मतलब वाटर, डी मतलब रिमूवल, तो ये हो गया रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल मतलब डिहाइड्रेशन। अब हम डिहाइड्रेशन किसका कर रहे हैं? अल्कोहल का, मतलब हम अल्कोहल से वाटर निकाल देंगे और उसे कन्वर्ट कर देंगे अल्कीन में। तो यदि अल्कोहल्स को हीट किया जाए कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, वो अल्कीन में कन्वर्ट हो जाता है और लॉस कर देता है वाटर मॉलिक्यूल। तो अल्कोहल जो है ओ एच और ओ एच लॉस कर देगा वाटर दैट इज ओवरऑल और कन्वर्ट हो जाएगा अल्कीन में। ये रिएक्शन जो है वो एक कैटलाइज्ड रिएक्शन है और उसे कहते हैं डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। अब ये dehydration of alcohol again beta elimination reaction ही है। तो जैसे आपका अल्काइल हैलाइड डीहाइड्रोहैलोजिनेशन वो बीटा एलिमिनेशन था, वैसे ही डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल भी बीटा एलिमिनेशन ही है।
तो जैसे OH जिस कार्बन को अटैच है उस कार्बन को हम अल्फा कार्बन कहेंगे, जैसे अल्काइल हैलाइड में जहाँ हैलोजन अटैच था उस कार्बन को हम अल्फा कह रहे थे। सिमिलरली यहाँ पे भी जहाँ OH जिस कार्बन को अटैच है उसे अल्फा कार्बन कहेंगे, और अल्फा कार्बन के बगल वाले कार्बन को बीटा कार्बन, और बीटा कार्बन को जो अटैच हाइड्रोजन है वो बाहर जाने वाला है OH के साथ, इसलिए उसे कहेंगे बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन। अब आपका ये अल्कोहल है, इस अल्कोहल में से अल्फा कार्बन से जाएगा OH बाहर और बीटा कार्बन से जाएगा हाइड्रोजन बाहर, और यहाँ पे जो है वाटर मॉलिक्यूल एक्चुअली बाहर जा रहा है H2O और बन रहा है alkene, that is C double bond C, double bond बनता है अल्फा और बीटा कार्बन के बीच। अल्काइल हैलाइड की तरह ही सेटजेफ रूल यहाँ पे भी फॉलो होता है। यहाँ पे वही अल्कोहल मेजर प्रोडक्ट बनेगा, मतलब जो देगा जिसके पास ज्यादा से ज्यादा बीटा कार्बन हो। तो टर्शियरी अल्कोहल के पास ज्यादा से ज्यादा बीटा कार्बन होता है, इसलिए वो सबसे पहले डिहाइड्रेशन अंडरगो करेगा, फिर सेकेंडरी अल्कोहल और सबसे लास्ट में प्राइमरी अल्कोहल। अब यहाँ पे एक एग्जांपल है, तो यहाँ पे आप देखिए ये है आपका OH, OH को अटैच कार्बन है अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन के बगल वाला कार्बन है बीटा कार्बन। अब बीटा कार्बन का हाइड्रोजन और अल्फा कार्बन का OH दोनों बाहर जाएगा वाटर मॉलिक्यूल बनके, और डबल बॉन्ड बन जाएगा अल्फा और बीटा कार्बन के बीच, और ये कहलाएगा ब्यूट वन इन। यहाँ पे एक ही बीटा कार्बन था, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था एलिमिनेशन का, इसलिए यहाँ पे एक ही प्रोडक्ट बनेगा, that is but one ene, वो मेन और मेजर प्रोडक्ट है। नेक्स्ट इसमें ये है, अब इस केस में देखिए यहाँ पे जो है OH को अटैच कार्बन वो अल्फा कार्बन है। अब अल्फा कार्बन के बगल में दो बीटा कार्बन है, तो पहले हम इस बीटा कार्बन के बारे में बात करेंगे। अब इस बीटा कार्बन को अटैच जो हाइड्रोजन है ऑब्वियसली वो OH के साथ बाहर जाने वाला है, और अब जिधर से हाइड्रोजन गया है उस बीटा कार्बन का <coughs> उस बीटा कार्बन और अल्फा कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनने वाला है। तो इस तरह से डबल बॉन्ड बनेगा अल्फा और बीटा कार्बन के बीच, और वाटर मॉलिक्यूल बाहर चला जाएगा। अब नेक्स्ट केस में नेक्स्ट केस में अब ये OH और ये हाइड्रोजन बाहर जाएगा क्योंकि नेक्स्ट वाले बीटा कार्बन के पास भी हाइड्रोजन है, तो अब ये जा रहा है बाहर। अब वो वाले बीटा कार्बन और अल्फा कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा जहां से अब वाटर बाहर गया है, करेक्ट। और इस तरह से अब बनेगा आपका सेकेंड प्रोडक्ट। ऑब्वियसली यहाँ पे भी वाटर बनेगा, तो ये दोनों प्रोडक्ट बनते हैं। अब ये दोनों भी चार कार्बन वाले ही कंपाउंड है, एक है ब्यूट वन इन पिछले बार की तरह ही, और दूसरा है ब्यूट टू इन। वापस मैं पूछूं मेजर कौन माइनर कौन, अब आपको आंसर पता है। ब्यूट टू इन मेजर है, दैट इज मोर अमाउंट में बनेगा, ब्यूट वन इन माइनर है कि कम अमाउंट में बनेगा। अब यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पे भी सेटजेफ रूल फॉलो हो रहा है। यदि आप सेटजेफ रूल के हिसाब से देखें तो फर्स्ट वाले प्रोडक्ट में दैट इज ब्यूट वन इन में डबल बॉन्डेड कार्बन को सिर्फ एक ही आर ग्रुप अटैच है, बट ब्यूट टू इन में डबल बॉन्डेड कार्बन को दोनों तरफ से दो आर ग्रुप अटैच है। जितना ज्यादा आर ग्रुप डबल बॉन्ड को अटैच है उतना ज्यादा स्टेबिलिटी है और उतना ज्यादा वो प्रोडक्ट बनेगा। नेक्स्ट है ये वाला एग्जाम्पल। अब इस एग्जाम्पल पे ध्यान दें आप ठीक से, तो यहाँ पे एक ही अल्फा कार्बन है, ठीक है, OH को अटैच, बट इस अल्फा कार्बन को तीन बीटा कार्बन अटैच है, एक दो तीन। बट यदि आप ध्यान दें ठीक से तो ये तीनों भी बीटा कार्बन एक जैसे हैं, ठीक है, तीनों भी बीटा कार्बन एक जैसे हैं। तो आप या इस बीटा कार्बन से हाइड्रोजन निकालें तब आपको प्रोडक्ट मिलेगा इस तरह से, करेक्ट। यदि आप इस बीटा कार्बन से हाइड्रोजन निकालें तब आपको प्रोडक्ट मिलेगा इस तरह से, करेक्ट। और यदि आप इस बीटा Hydrocarbons से हाइड्रोजन निकालें तो आपको प्रोडक्ट मिलेगा इस तरह से। अब ये सारे केसेस में आप ठीक से देखें, ये सारे केसेस में आप ठीक से देखोगे तो ये सारे ग्रुप जो ये तीनों भी ए बी और सी तीनों भी सेम है, जस्ट वो घुमा घुमा के लिखे गए हैं घड़ी के कांटे की तरह, ठीक है। तो तीनों भी सेम है। इसका मतलब ये तीनों भी बीटा कार्बन जो यहाँ पे इस अल्फा कार्बन को अटैच है, इस अल्फा कार्बन को जितने भी बीटा कार्बन अटैच हैं वो तीनों सेम है, और तीनों में से किसी का भी हाइड्रोजन आप बाहर निकाल दो, आपके पास एक ही पॉसिबिलिटी है प्रोडक्ट बनने का, वो ये है। तो तीनों में से किसी का भी हाइड्रोजन आप बाहर निकालो और उसको जस्ट रोटेट करो, आपको सेम यही प्रोडक्ट मिलेगा, क्योंकि तीनों बीटा कार्बन इक्विवेलेंट है, सेम है।
नेक्स्ट है by dehalogenation of vicinal dihalides. अब डीहैलोजिनेशन मतलब डी मतलब रिमूवल, हैलोजिनेशन मतलब हैलोजन। तो हैलोजन को निकाल के आप अल्कीन कैसे बनाएं फ्रॉम विसिनल डाइहैलाइड्स। अब विसिनल मतलब क्या, ओ कार्बन जो बगल बगल में हो इन्हें विसिनल कार्बन बोलते हैं, ठीक है। अब ये कार्बन इस कार्बन का विसिनल कार्बन नहीं हो सकता, बट ये दोनों विसिनल हो सकते हैं। तो जो भी कार्बन बगल बगल में होते हैं उन्हें विसिनल कार्बन कहते हैं। और विसिनल कार्बन में यदि हैलोजन लगा हो, दोनों विसिनल कार्बन में, मतलब दोनों बगल बगल वाले कार्बन में, मतलब दोनों वन टू पोजीशन वाले कार्बन में यदि हैलोजन लगा हो तो इन्हें कहेंगे विसिनल डाइहैलाइड्स। तो ये है विसिनल डाइहैलाइड्स, मतलब विसिनल कार्बन पे हैलोजन्स लगे हैं। अब इन हैलोजन्स को निकाल के आप अल्कीन बना सकते हो। तो जहां पे दो halogen atom adjacent carbon atom पे लगे हो, हो उन्हें निकाल दिया जाए तो उसे कहेंगे डीहैलोजिनेशन। अब ये डाइहैलाइड्स ऑफ अल्कीन जो हैं इनमें दो हैलोजन प्रेजेंट होते हैं बगल बगल कार्बन एटम के बगल में, और इसलिए इसे कहते हैं विसिनल डाइहैलाइड। तो ये है विसिनल डाइहैलाइड जहां बगल बगल कार्बन पे दो हैलोजन प्रेजेंट हैं। अब ये विसिनल डाइहैलाइड से यदि हम दोनों भी हैलोजन एटम निकाल दें उन्हें जिंक के साथ हीट करके, तो वो बन जाता है Z N X two, Z N और ये दो एक्स टू इसके साथ चला जाएगा, और यहाँ पे कार्बन की चार वैलेंसी पूरी करने के लिए डबल बॉन्ड बन जाएगा और बन जाएगा अल्कीन। तो वन टू डाइब्रोमो में देख सकते हो वन और टू दोनों तरफ से आप बी आर निकाल दो, Z N B R two बन के बाहर चला गया और C H two C H two के बीच में अब डबल बॉन्ड बन जाएगा। सिमिलरली वन टू डाइब्रोमोप्रोपेन में कार्बन वन और कार्बन टू दोनों से आपका ब्रोमो चला जाएगा Z N B R two बन के, और डबल बॉन्ड बन जाएगा कार्बन वन और टू के बीच में और वो बन जाएगा प्रोपेन। तो इस तरह से डीहैलोजिनेशन करके, मतलब while removal of halogen from vicinal dihalides, मतलब ओ हैलाइड्स दो हैलोजन लगे हैं बगल बगल कार्बन पे, उनसे निकाल के आप अल्कीन बना सकते हो। नेक्स्ट है एडिशन रिएक्शंस। एडिशन रिएक्शंस जो है सिर्फ अल्काइंस में किया जा सकते हैं, जिसमें अल्काइंस में आप एडिशन करके उसे अल्कीन में कन्वर्ट कर सकते हो। तो अल्काइंस मतलब ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन को आप डबल बॉन्ड वाले कार्बन में कन्वर्ट कर सकते हो हाइड्रोजन का एडिशन करके।
तो अब दो पॉसिबिलिटी है, क्योंकि आपको पता है अल्कीन दो टाइप्स के होते हैं, एक सिस एक ट्रांस, इसलिए इस रिएक्शन में भी दो पॉसिबिलिटी है। तो पहला, जहाँ आप अल्काइन में हाइड्रोजन ऐड कर रहे हो ऑन सेम साइड, मतलब दोनों hydrogen atom same side of triple bond में ऐड हो रहा है। देखिए दोनों hydrogen atom same side of triple bond में ऐड हुआ है, दैट इज आपको मिला सिस अल्कीन। आपको यदि सिस अल्कीन पाना हो अल्काइन से तो आपको यूज करना होगा लिंडलार कैटलिस्ट। इस कैटलिस्ट को क्या कहते हैं? Lindlar's catalyst. Palladium in carbon in the presence of quinoline. तो लिंडलार कैटलिस्ट आपके हाइड्रोजन को same side of triple bond पे ऐड करता है और अल्काइन को सिस अल्कीन में कन्वर्ट करता है। यदि आपको ट्रांस अल्कीन चाहिए फ्रॉम अल्काइन तो आपको उसे ट्रीट करना होगा सोडियम इन लिक्विड अमोनिया में। जैसे ही आप अल्काइन को सोडियम इन लिक्विड अमोनिया में ट्रीट करोगे तो आपके हाइड्रोजन दो अपोजिट साइड ऑफ अल्काइन में जुड़ जाएँगे, जिससे वो ट्रांस अल्कीन में कन्वर्ट होगा। देखिए दोनों hydrogen opposite side of triple bond में जुड़े हैं और इसलिए अब आपको क्या मिल रहा है? ट्रांस अल्कीन। तो यहाँ याद रखें, अल्काइन एडिशन रिएक्शन के बाद अल्कीन बनता है, ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होता है, पर डिपेंड करता है कि जो आपके हाइड्रोजन है वो सेम साइड में जुड़ के सिस बने हैं कि अपोजिट साइड में जुड़ के ट्रांस। सिस बनने के लिए आपको यूज करना होगा लिंडलार्स कैटलिस्ट, ट्रांस के लिए sodium in ammonia. And that's all for today. Thank you. If you have any doubt, any comment, any suggestion, you are free to do that on askyourdoubts04@gmail.com. If you like my video, give me a thumbs up and share this video to more and more of your friends and stay tuned.